दूध में जीरा मिलाकर पीने से आपका पेट बाहर नहीं आएगा। अगर आपका लीवर कमजोर हो गया हो तो साबूदाना बनाकर सुबह शाम खाने से लीवर ठीक हो जाता है। अंगूर को नमक के साथ खाने से फेफड़ों में कभी कैंसर नहीं होता है। बासी मुँह अदरक की खुशबू सूंघने से फालिश जैसी बीमारी होने का डर नहीं रहता है। काला अंगूर पेट की सफाई के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है। नींबू की पत्तियों को रगड़कर सूंघने से सर के दर्द में आराम मिलता है। अगर आपके पेट में गैस बनती हो तो आधा चम्मच दालचीनी का चूर्ण गुनगुने पानी के साथ खाने से गैस बनना बंद हो जाएगी। रोटी को दूध में डुबोकर खाने से बीमारियां दूर रहती है और शरीर की चमड़ी बूढ़ी नहीं होती, शरीर स्वस्थ रहता है। साग के अंदर मक्खन डालकर खाने से रात को बार-बार पेशाब जाने की प्रॉब्लम दूर होती है और शरीर एकदम फिट रहता है। सूखा पुदीना शरीर पर रगड़ने से शरीर के दाग खत्म हो जाते हैं। सलाद का सेवन दोपहर के खाने में करने से मौसमी बीमारियों से राहत मिलती है। देसी घी का इस्तेमाल करने से आपका शरीर 105 ताकतवर और मजबूत हो जाता है और शरीर के दर्द में भी राहत मिलती है। सफ़ेद प्याज को बालों में लगाने से बाल का टूटना कम हो जाता है। जिन लोगों में खून की कमी होती है, उन्हें बैंगन नहीं खाना चाहिए। कच्ची गाजर खाने से आपका खून गाढ़ा नहीं होगा, जिससे दिल के दौरे जैसी बड़ी बीमारी आने का खतरा कम रहता है। गुड़ का सेवन करने से शुगर जैसी बीमारी होने का खतरा कम रहता है और गुड़ से शरीर में ताकत मिलती है। अगर घुटनों में दर्द व तकलीफ हो तो जैतून का तेल की मालिश करने से दर्द जड़ से खत्म हो जाता है। ज्यादा फ्राई हुई चीजों का सेवन करने से मोटापा बढ़ता है और शुगर लेवल बढ़ सकता है। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने वाले इंसान के करीब बीमारियां बहुत कम आती है। सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। अगर आपको डिप्रेशन की दिक्कत हो तो पुदीने की खुशबू सूंघे, डिप्रेशन से आराम मिलेगा। अगर आपके शरीर में खून की कमी है और थकान महसूस होती है तो अनार और चुकंदर का जूस पिए, इससे आपके शरीर में खून बढ़ेगा और आप स्वस्थ रहेंगे।
नारियल का तेल और कपूर को एक साथ मिलाकर सर पर मसाज करें और उसके बाद शैम्पू से धो ले, इससे बालों के डैंड्रफ और जुए खत्म हो जाते हैं। शुगर जैसी बड़ी बीमारी से निजात पाने के लिए मखाने के चार दाने का रोज सेवन करें, इससे शरीर में इंसुलिन बनने लगता है और शुगर लेवल धीरे धीरे कम हो जाता है। अगर आपको गैस की समस्या है तो दालचीनी को पानी में उबालकर ठंडा कर ले और रोज सुबह खाली पेट पिए, इससे गैस से आपको आराम मिलेगा। गाय का दूध पीने से चेहरे पर निखार आता है और शरीर भी सेहतमंद रहता है।